आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ अलो प्रंट, हमारे जो question है उसे मुलगा है कि time period T of simple pendulum of length L is given by T is equal to 2 pi under root में L by G if length is increased by 2% then approximate change in time period is यह अपने पाऊश अपसन है ठीक है, चलो तो देखो, मेरा time period T is equal to कितना है, 2 pi under root में L by G है दोनों side में, अगर मैं log ले लू T हो जाएगा log T is equal to इधर log 2 pi और into में कितना under root of L by G हो जाएगा, ठीक है तो log में जब multiplication होता है तो उसको में addition में लिख सकता है तो जाएगा log 2 pi और plus में log of L by G यह under root को में लिख सकता हूँ इनके power में 1 by 2 ठीक है, चलो तो log में जब power में कुछ होता है तो उसको multiplication में लिखते रहे हम तो log 2 pi प्लस में यह हो जाएगा multiplication में 1 by 2 हो जाएगा और यहां पर log L by G हो जाएगा ठीक है, अब देखा हम को पता है कि log A by B वो क्या होगा, log A माइनस में भी log B होता है तो यहां से हम लिख सकते हैं कि log 2 pi प्लस में half times of log L minus में half times of log G हो जाएगा ठीक है, और इधर मेरा क्या है log T है अब देखा हम क्या करते हैं differentiate कर देते हैं दोनों साइड में तो इसको अगर मैं differentiate करूँगा तो log का differentiation 1 by T होता है और फिर DT कर देते हैं ठीक है, इस इक constant है तो इसका differentiation 0 हो जाएगा प्लस में half of इसका differentiation करूँगा तो 1 by L आ जाएगा फिर इसके बड़ DL आ जाएगा ठीक है, और ये दो को G भी एक constant value होती है तो इसकी भी differentiation कितने होगी 0 हो जाएगी ठीक है, तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि DT divided by T ये एकवल है half times of DL divided by L के एकवल 100 ये कितना है, 2% के एकवल है ठीक है, देखो ये दिया कहा है चौलो, तो देखो यहां से हम DL divided by L को हम लिख सकते हैं 2 by 100 ठीक है, तो उसकी value यहां पर substitute कर देंगे तो कितना आ जाएगा 1 by 2, DL divided by L कितना है अपना 2 by 100 है ठीक है, तो ये 2 से ये 2 चला जाएगा ठीक है, तो यहां से हमारा DT divided by T ये एक को अलाग है किसके, देखो 1 by 100 के ठीक है, 1 by 100 के तो हम percentage अगर मुझे निकालना है तो 100 से multiplication करतेंगे तो DT divided by T into में 100 तो इधर भी 1 divided by 100 into में क्या हो जाएगा 100 तो ये कितना आजाएगा, 1% आजाएगा ठीक है, तो हमारा जो time period में जो change होगा वो होगा 1% option number 2 ठीक है, तो hope आपको समझ में आगा, thank you Classics चुट्वल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 पर